मंदिर के नहीं मंदिर बन रहे हैं और आज मोदी जो है उस मंदिरों को गिरा देना चाहता है वहां पर कुद का खबर बनाना चाहता है हम यह कहते हैं मंदिर को खबरस्तान मत बनाओ मंदिर को मंदिरी रहने दो हजारों वरकर्स उसमें काम करते हैं और हजारों वरकर्स का जिंदगी और उसके साथ गुजर रही है और देश का बहुत बड़ा भला होता है और देश का आमदनी में बहुत ज़ादा अगर मदद करती है उसको जिंदा रहने दो, जीवीत रहने दो, यह बात हम बार बार कह रहे हैं मगर वो यह कहते हैं कि पब्ली सेक्टर को पांसी लगा दूँगा मज़़ों को पब्ली सेक्टर से प्रेवेटेशन के हाथ में देंगा जिसतरह के कसाई बकले को काटने के लिए कसाई के हाथ में देता है उसी तरह पबी सेक्टेर व़रकर को कतं करने के लिए प्रवेट मालिकों के हाथ में उनका जिन्धर देना चाहते हैं जिसका Ministry में हम सब मिलक लड़ रहे हैं साथियों आप सब जानते ही हैं देश के अंदर किस तरह दाम बढ़ रहे हर चीज़ का आज कोई भी विजिटेबल लेने चाहिए तरकारी लेने चाहिए 80 रुपया, 70 रुपया, 100 रुपय से कम नहीं है मगर मोधी सरकार ने इस दफा ये कौटर में दाम सस्ते हो गई इसलिए अब डियने सलोंस कम कर दिया है मोधी के लिए दाम कम हो रहे है मारकेट मेर मज़़ूरों के लिए प्रचा के लिए दाम बढ़ रहे है मोधी जो है अपने डियने सलोंस कम करना चाहता है क्योंकि चीज़ों का दाम गिर गया है ये बोलता है मगर मोजी साब कहां पैट के देख रहा है यह चीज गिर रहा है दाम गिर रहा है कहां देख के बोल रहा है यह हमें पता नहीं है मगर उनका अर्गुमेंट यह है कास्ट आप लिविंग जो है वो गट नहीं है इसलिए इस दवाई ये कौटर में हमारा डिये जो है कम हो गया है इलिशनल है ये तरीके के कहने जो पड़ती है उसके विरुद में है हम इसके किलाब में आवाज उटाना चाहते हैं साथ ये इसी तरह लेवर के कानून जो है बदलना चाहते है कोई भी यूनियन को रिजिस्टेशन आएंड़ना करना नहीं देना चाहते है ये कंपनी में अगर 1000 आदमी काम कर रहें तो 500 आदमी जब तक दसकत नहीं करेंगे तब तक को रिजिस्टेशन नहीं करेंगे ऐसा बोलते है और दुसरा ये बोलते ही कि बार वाले जो है केट इंड में नेरे नचाई लीडर के अंदर ये बात हो कहते हैं मगर बार वाला यूनियम ने रही सकता मगर चाई पेशने वाला प्रदान मंत्री बन सकता है ये क्या जुलुम है हमको समझ में आया नहीं है एक गरीब आद्म को उपर आने का मौका है तो हरे गरीब आद्म को आगे बढ़के ट्रेडी मुमेंट को भी चलाने के तरीका और ताकात रहाग मिलना चाहिए मगर मोदी साथ ट्रेडी ने उनको माली को उनके साथ मिलकर सरमेदर उनके साथ मिलकर बड़े बड़े कारकाने उनके हवाला कर देना चाहते हैं उनका सुपरुद्य ने कर देना चाहते हैं और साथ साथ जो है मजदुर उनका गलाबी गोटना चाहते हैं साथियों हम ये अंदरण चार रूपिया बढ़ाने के लिए ने कर रहे हैं यहां दस रुपिया बोनस में बढ़ाने के लिए नहीं करते हैं, यह तो हम कुद भी हमारे वरकर इतने ताकत रखते हैं कि अपने कंपनी के अंदर ही हम लोग एजिटिशन करके हमारे मांगम ले सकते हैं। मगर देश के अंदर जो मजदूर नीदी बदल रही है। देश के अंदर जिस तरह के परिश्यम के नीदी बदल रहे हैं। और देश के अंदर जिस तरह सर्मेदर उन सब मिलकर, मोधी सरकार, मजदूरों का, गरिबों का, किसारों का, नुकसान कर रहे हैं। इसके किलाब में हम आवाज उटाना चाहते हैं। मजदूर के जिंदगी में कुछ आगे बढ़े जीते हुगती हम काम करते हुगती हमारा पगार बाइट सही नहीं मिलता है। हम चाहते ही कि रिटेर्मेंट के बाद भी हमारा वरकर को पिंचिन मिलते रहे। इतना पिंचिन मिले ताके वो दो टैंक काना काके रिटेर्मेंट के ऐसे से जिंदा रहे। इस तरह की परिसिती हम पैदा करना चाहते हैं। साथियों हम नहीं लड़ेंगे अपने आप को सरमयत हैं के हाथ में तेंगे। काली ट्रेडी इन मुमेंट इन नहीं मरेगा बलके मज़़ुर तैरी की कटम हो जाएगा मज़़ुरों का जिंदक ही बरबाद हो जाएगी। हम नहीं चाहते हैं कसाई के आप में बखरी दे दे। हम नहीं चाहते हैं कि पबली सेक्टर प्रवेट के आप में दे। हम नहीं चाहते हैं। हम मिनमें बेज चाहते हैं। मिनमें इस दीजिए। अरे बही जो सेवन पर कमिशन ने कहा जो भी कहा अमारे हिसाब से तेवी सजा 24 सजार का तुमारे हिसाब से 18-19 सजार का जो भी कहा इंप्लिमेंट कीजिए मिनिमेंबेज के नाम पर नहीं करना चाहते हैं देना नहीं चाहतें, बातों को आप कुछलना चाहते हैं और मालिकों के हाथों को मदबुत करना चाहते हैं इन बातों के इकलाप में नहीं लड़े तो और क्या करें हमने सभी लोग की साहिता से मदद से ताउन से कोपरेशन से इंदोस्तान में बड़ी मुसिबत से मजदूर तहरीक में एक ताम लेक रहा है हम कर्व से कहते हैं दुनिया में वहा नहीं वहा मुझे नहीं मालूम है मगर इंदोस्तान के अंदर हमने करके बताया है कि हम से कम बारा संट्रेल चेर्टन आर्गनेशन एक जंड़ के निचे एक हावास के साथ एक कदम मिला के हम आगे बढ़ रहे हैं यह हमारा जीत है मजदूरों के जीत है इसमें सर्माइदारों का जुलम और संट्रेल गवर्मेंट का जुलम दोनों भी हम नाश करना चाहते हैं हमारे यह ताकत के जरिये से ये ताकत को जिन्दा रखना बहुत जुरूरी है ताकत को जीवित रखना बहुत जुरूरी है मैं आप सापील करता हूँ ये जन्ग दो चलेगा ये आज तीन दिन के लिए हम ने पड़ा रखा यहां पर इसके बाद दुसरे कदम उठाएंगे तीन दिन के बाद क्या करोगे ये पूचिंगे नेक्स्ट कदम जो है इससे ताकत ओरोगा और मद्वित कदम उठाएंगे ताके हम लोग जो है मोदी सरकार को समझा सके तीन दिन से कदम ने हो रहा इसके बाद आओ रहा के चलिए तुम जब तक पुकारते रहोगे मद्वित के विरिद्मे काम करते रहोगे तब तक हमारे कदम आगे बढ़ते रहेगा एक दिन डेकी के तुम नह रहेंगे हम मद्वितु उपरो जाएंगे इस देशे क अंदर ये बात हम करके दिकाएंगे इसलिए मैं आपसे निवेदान करता हूँ बड़ी मुझे मुसीबस के साथ यह एकता हमने जमाई है हम सब लोगे ने मिलका इसको जिन्दा रखिए जीवित रखिए इसको ताकत रखिजिए आने वाला जमाने में और जुलम जाती पड़ेगी इसके हम मुकाबला करने के लिए हमारे में ताकत होना चाहिए शक्ति होना चाहिए लेकता होना चाहिए लेकता और मद्बुत होना चाहिए तब ही हम आगे बढ़ सकते हैं साथियो मैं आप सब को मुबारक बात देता हूँ कि आपने इतने दूर दूर से बरे नहीं हुगे, सुन सकते तो सुने, लाकों मज़ुरं का आवाज वा सुने, के हर प्रांच से, हर स्टेर से, लोग चलते वह यहां तक आए, तुमको सुनाने के लिए, मोदी को यह बोलने के लिए, तुम मज़ुरं किलाब आवाज बन करो, तुमारा कदम मज़ुरं किला आपको इसका पलिता देगा नक्तिजा देगा और इसका फैदा होगा हम मजदूर तेहरी का जो हमारी जो युद्ध है जो जद्द जहुद है जो स्ट्रकल है वो हम आगे ले जाएंगे और सक्सेश बनाएंगे इनी पारतों के साथ आप सब कर दन्यवाद करता हूँ